नमस्कार दोस्तों, Udaan IAS administrative academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। मेरा नाम रवि गोयल है। आज के इस वीडियो में हम मंडी निरीक्षक एवं उप निरीक्षक भर्ती परीक्षा के गणित के विषय के एक महत्वपूर्ण टॉपिक इकाई के अंक पर चर्चा करेंगे, जो कि परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ने से पहले आपके लिए कुछ जानकारियाँ। हमारे द्वारा मंडी निरीक्षक एवं उप निरीक्षक भर्ती परीक्षा के लिए विशेष कक्षाएँ संचालित की जा रही हैं, जिसमें मैथ्स और रीजनिंग के 45 प्रश्न, कंप्यूटर के 20 प्रश्न तथा भाषा के 20 प्रश्न, अर्थात कुल 85 प्रश्नों की तैयारी कराई जाएगी। क्लासेस ऑनलाइन एवं ऑफलाइन होंगी। CGPSC pre foundation batch English medium के विद्यार्थियों के लिए 5 अप्रैल से आरंभ किया जा रहा है। इसके अलावा हिंदी मीडियम के विद्यार्थियों के लिए CGPSC pre, CGPSC mains, CGPSC pre plus mains की कक्षाएँ संचालित की जा रही हैं, जो कि ऑनलाइन भी हैं और ऑफलाइन भी हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो टॉपिक है हमारा इकाई का अंक। सबसे पहले बात करता हूं इकाई का अंक होता क्या है। जैसे मान लीजिए मैं कोई संख्या लिखा 25,218, तो इसमें इकाई का जो अंक है वो क्या है, 8 है। एक और एग्जांपल लेता हूं, मान लीजिए मैं कोई संख्या लिखा तीस हजार दो सौ अंठावन, इसमें इकाई का अंक क्या है, 8 है। तो इकाई के अंक से आप भली भांति परिचित होंगे कि इकाई का अंक होता क्या है। प्रश्न किस प्रकार से बनेंगे, देखिए आपके सामने प्रश्न लिखा हुआ है दो सौ छप्पन गुणा तीन सौ चौदह गुणा दो सौ सतासी गुणा आठ सौ निन्यानवे गुणा तीन सौ ग्यारह गुणा दो सौ अट्ठासी में इकाई का अंक ज्ञात करें। कहने का मतलब यह है कि जब मैं इन छह संख्याओं को गुणा करूँगा तो जो गुणनफल आएगा उस गुणनफल में इकाई का अंक क्या होगा। मेरे को पूरे गुणनफल से मतलब नहीं है कि वो गुणनफल क्या होगा, मेरे को केवल मतलब है उस गुणनफल में इकाई का अंक क्या होगा। इसके अलावा और किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएँगे, सात की पावर सौ में इकाई का अंक ज्ञात करें। कहने का मतलब यह हुआ कि जब मैं सात को सौ बार गुणा करूँगा तो जो गुणनफल आएगा उस गुणनफल में इकाई का अंक क्या होगा। गुणनफल आपसे नहीं पूछेगा, क्योंकि यहाँ पे गुणनफल निकाल पाना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। आपसे केवल पूछेगा गुणनफल में इकाई का अंक क्या होगा। तो दो टाइप के प्रश्न बनेंगे, या तो इस प्रकार से गुणा करके आपसे पूछेगा इकाई का अंक क्या होगा, या तो पावर में प्रश्न पूछेगा, घात के रूप में प्रश्न पूछेगा। चलिए सबसे पहले देखते हैं पहले टाइप के प्रश्नों को किस प्रकार से हल करना है, समझेंगे।
एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं मैं, 22 गुणा तेईस, इसमें आपसे पूछता हूं इकाई का अंक क्या होगा, तो आप आसानी से गुणा कर सकते हैं। तीन दूनी छह, तीन दूनी छह, दो दूनी चार और दो दूनी चार। तो यहां पे आप देख पा रहे हैं गुणनफल कितना आया 506, और 506 में इकाई का अंक क्या हो गया, 6 हो गया। एक और एग्जांपल लेता हूं, 22 गुणा तेईस गुणा चौबीस, इसमें इकाई का अंक क्या होगा, तो 22 गुणा 23 आप कर चुके हैं कितना, 506 गुणा 24, गुणा कर दीजिए यहां पे, गुणा करने में आप देख पा रहे हैं कितना आएगा, तो आप देख पा रहे हैं इकाई का जो अंक आया है वो क्या है, चार है। लेकिन ये तो बहुत आसान प्रश्न है, आसानी से आप गुणा कर सकते हैं, गुणनफल बता सकते हैं। गुणनफल मिल गया तो आपको इकाई का अंक मिल जाएगा। लेकिन अगर प्रश्न इस प्रकार के पूछे जाएंगे तो यहां पे गुणनफल निकालना थोड़ा सा टफ काम हो जाएगा। तो आपको गुणनफल निकालना भी नहीं है, आपको केवल बताना है इकाई का अंक। कैसे बताएंगे अब देखिए, जब मैं तीन का दो में गुणा किया, तीन दूनी छह, तो इस छह के नीचे क्रॉस लग गया, यही छह क्या बनेगा, इकाई का अंक बनेगा। ये गुणा करने का नियम होता है। जब मैं तीन का दो में गुणा किया तो छह आया, इस छह के नीचे क्रॉस लग गया, यही छह क्या बनेगा, इकाई का अंक बनेगा। इसका मतलब मेरे को पूरा गुणा करने की आवश्यकता ही नहीं है। मैं यहां से दो को उठाता हूं और यहां से तीन को उठाता हूं, गुणा कर देता हूं, कितना आ गया इकाई का अंक, छह आ गया। उसी प्रकार यहां पे देखिए, जब मैं चार का छह में गुणा किया चौबीस आया, चौबीस का चार लिखा, यही चार क्या बनेगा, इकाई का अंक बनेगा। मतलब मेरे को यहां पे पूरा गुणा करने की आवश्यकता नहीं है। यहां से मैं दो उठा लेता हूं, यहां से मैं तीन उठा लेता हूं और यहां से मैं चार उठा लेता हूं, गुणा करता हूं, देखिए कितना आ गया, तीन दूनी छह, छह चौको चौबीस, इकाई का अंक कितना आ गया, चार। तो यहां से आपने एक रिजल्ट निकाला कि इकाई का जो अंक है वो इकाई के अंकों को गुणा करने पर प्राप्त होता है। तो इस प्रकार के प्रश्न अगर पूछे जाएंगे तो आप बहुत आसानी से बता देंगे। कैसे बताएंगे, यहां से कितना उठा लीजिए, छह, यहां से चार, यहां से सात, यहां से नौ, यहां से एक और यहां से आठ, और गुणा कर दीजिए। देखिए छह गुणा चार गुणा सात गुणा नौ गुणा एक गुणा आठ, छह चौको चौबीस हो गया, नौ सते तिरसठ हो गया, आठ एकम आठ हो गया, गुणा कर दिया, छह चौको चौबीस, नौ सते तिरसठ, आठ एकम आठ। वापस से यहां से कितना उठा लिया, चार, यहां से कितना तीन और यहां से कितना आठ, गुणा कर दिया, बारह गुणा आठ, यहां से कितना दो, यहां से आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह मतलब इकाई का अंक कितना हो गया, छह हो गया। कितना आसानी से आप बता सकते हैं। थोड़ा सा इमेजिन करेंगे मेरे साथ में, जब मैं इन दो संख्याओं का गुणा किया तो चार छह कितना आया? चौबीस। चौबीस का चार लिखूँगा, वही चार क्या बनेगा? इकाई का अंक आप देख पा रहे हैं। इकाई का अंक कितना है? चार। जब मैं इन दोनों का गुणा किया तो नौ सत्ते तिरसठ का तीन लिखा, वही तीन क्या बनेगा? इकाई का अंक। ये देख पा रहे हैं आप, वही तीन क्या बना है? इकाई का अंक। जब मैं इन दोनों का गुणा किया तो आठ एकम आठ लिखा, वही आठ क्या बनेगा? इकाई का अंक। ये देखिए आठ क्या बन गया? इकाई का अंक। अब इनको आपस में गुणा कर दिया, चार त्रिका बारह, बारह गुणा आठ, वापस से कितना उठा लिया? दो गुणा आठ कितना? सोलह। सोलह मतलब इकाई का अंक कितना हो गया? छह हो गया। तो आपको केवल इतना काम करना है, पूरे गुणनफल से कोई मतलब नहीं होगा, आपको केवल इकाई का अंक बताना है। जैसे दूसरे नंबर का प्रश्न अगर मैं बोलूं तो आप बहुत आसानी से सॉल्व कर लेंगे। यहां से नौ को उठाइए, यहां से सात को, यहां से आठ को, यहां से सात को और गुणा कर दीजिए आप। चलिए देखते हैं क्या बोल रहा हूं। यहां से नौ को उठाइए, यहां से सात को उठाइए, यहां से आठ को उठाइए और यहां से सात को उठा लीजिए। नौ सते तिरसठ, आठ सते छप्पन, वापस से तीन उठाइए और यहां से छह, छह तिरिका अठारह, अठारह मतलब कितना हो गया? आठ। थोड़ा इमेजिन करेंगे आप, जब मैं इन दोनों संख्याओं को गुणा किया तो सात नवा तिरसठ, तिरसठ का तीन, वही तीन क्या बनेगा? इकाई का अंक। आप देख पा रहे हैं वही तीन क्या बना है? इकाई का अंक। जब मैं इन दोनों को गुणा किया तो सात अटे छप्पन, छप्पन का छह लिखा, वही छह क्या बना? इकाई का अंक। आप देख पा रहे हैं वही छह क्या है? इकाई का अंक। वापस से इस इकाई के अंक को इस इकाई के अंक से गुणा किया, अट्ठारह आया, अट्ठारह का आठ हो गया इकाई का अंक। तीसरा प्रश्न आप बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। दो सौ छप्पन गुणा पांच सौ पचास गुणा छह सौ नवासी गुणा सात सौ चौदह गुणा आठ सौ तेरह गुणा आठ सौ निन्यानवे। आप यहां पे देख पा रहे हैं इकाई का अंक कितना आएगा? जीरो। क्यों जीरो आएगा? क्योंकि जब मैं इन दोनों का गुणा करूंगा तो जीरो छह कितना हो जाएगा? जीरो। मतलब इकाई में क्या बनेगा? जीरो। वो सबको क्या बना देगा? जीरो बना देगा। तो तीसरे प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो यह पहला टाइप का प्रश्न था जो कि एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। बहुत आसान है, आपको पता चल गया है कि इकाई का जो अंक है वो इकाई के अंकों को गुणा करने पे प्राप्त होता है। तो आप क्या कर रहे हैं? इकाई के अंकों को उठा रहे हैं और गुणा कर रहे हैं। क्लियर है ये टाइप वन। आते हैं टाइप टू में।
टाइप टू में क्या दिया है? सात की पावर सौ में इकाई का अंक ज्ञात करें। अब यहाँ पे अगर आप सोचेंगे सात की पावर सौ, तो सात की पावर सौ का मतलब क्या हुआ कि आप सात को सौ बार गुणा कर रहे हैं, सात को सौ बार गुणा कर रहे हैं। जबकि टाइप वन में जो संख्याएँ थी वो लिमिटेड थी। लिमिटेड कहने का मतलब आप देख पा रहे हैं पहले क्वेश्चन में छह संख्याएँ दी गई थी, दूसरे क्वेश्चन में चार संख्याएँ थी, मतलब संख्याएँ लिमिटेड हैं। लेकिन यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सात को सौ बार गुणा कर रहे हैं, समझ पा रहे हैं, सात को सौ बार गुणा कर रहे हैं, तो प्रश्न पावर में आएँगे। सात की पावर सौ कुछ भी लिख सकता है वो, सात की पावर एक हजार भी लिख सकता है, सात की पावर एक लाख भी लिख सकता है वो। अब ऐसे प्रश्नों को अगर आप इस प्रकार से गुणा करके सॉल्व करेंगे तो पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे पावर वाले प्रश्नों को सॉल्व करने का दो तरीका है, एक तो इसका ट्रिक है और एक इसका प्रोसीजर है। तो पहले ट्रिक को समझिए, क्योंकि ट्रिक जो है ये सभी प्रश्नों में अप्लाई हो जाएगी, उसके बाद आएँगे प्रोसीजर में। तो ट्रिक क्या है समझिए, सात की पावर सौ में इकाई का अंक पूछा है, तो आप क्या करिए, पावर से एक कम कर दीजिए, कितना आ गया निन्यानवे। पावर से कम करेंगे कितना आया निन्यानवे, निन्यानवे को भाग दे दीजिए चार से, चार दूनी आठ, चार चौको सोलह, शेषफल कितना आया तीन। क्या क्या बोल रहा हूँ ध्यान रखेंगे, पावर से एक कम करना है, जो भी आएगा उसको चार से भाग देना है और शेषफल जो आया उसमें एक जोड़ना है। तीन स्टेप फॉलो करना है आपको। पहला, पावर से एक कम करेंगे, जो भी आएगा उसको हमेशा चार से भाग देंगे और शेषफल में एक जोड़ेंगे। फाइनली कितना मिल गया आपको, चार मिल गया। इस चार को सौ के प्लेस पे लगा दीजिए तो ये बन गया सात की पावर में चार। क्या बन जाएगा देखिए, सात की पावर में चार, तो सात गुणा सात, सात गुणा सात। इसको बहुत आसानी से आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं, जैसा कि पहले बता चुका हूँ। इकाई का अंक क्या मिल गया, एक मिल गया। सिंपल सी बात है, आपको चार से भाग देना है यहाँ पे, और चार से अगर मैं किसी संख्या को भाग दूँगा तो शेषफल या तो जीरो होगा या वन होगा या टू होगा या थ्री होगा। अगर जीरो होगा तो एक जोड़ने पे एक बन जाएगा, एक होगा तो एक जोड़ने पे दो बन जाएगा, दो होगा तो एक जोड़ने पे तीन बन जाएगा और तीन होगा तो एक जोड़ने पे चार बन जाएगा। मतलब मैक्सिमम पावर जो है वो कितनी जाएगी, चार जाएगी। और मैक्सिमम पावर चार जाएगी तो आप मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर सकते हैं। समझ आ रहा है क्यों मैक्सिमम पावर चार जाएगी? क्योंकि मैक्सिमम शेषफल कितना बचेगा, तीन बचेगा, क्योंकि आप भाग दे रहे हैं किससे, चार से।
तो पहला प्रश्न जो लिखा था सात की पावर सौ में इकाई का अंक क्या होगा, तो आंसर क्या हो जाएगा? एक होगा। दूसरा प्रश्न था तीन की पावर अंठावन, तीन की पावर अंठावन में इकाई का अंक बहुत आसानी से आप निकाल सकते हैं। क्या करेंगे? अंठावन में से एक कम करेंगे, कितना आ गया? संतावन। संतावन को भाग देंगे चार से, कितना आया शेषफल? एक। एक में एक जोड़ दिए दो, इस दो को लगा दीजिए पावर में, तो तीन की पावर दो, तीन इंटू तीन कितना आ गया? नौ आ गया। बहुत आसानी से आप बता सकते हैं। पावर से एक कम करना है, चार से भाग देना है और शेषफल जो भी आएगा उसमें एक आपको ऐड करना है। फाइनल जो भी आया उसको पावर में लगा देंगे आप। ठीक, तो आप दो प्रश्न देख पा रहे हैं जो लिखे हुए थे, बहुत आसानी से सॉल्व हो चुके हैं। सात की पावर सौ में इकाई का अंक एक आया है, जबकि तीन की पावर अंठावन में इकाई का अंक कितना आया है? नौ आया है। एक और प्रश्न मान लीजिए मैं लेता हूं, आठ की पावर बारह सौ पचपन, इसमें इकाई का अंक क्या होगा? तो वही तरीका, 1255 में से एक कम करिए, कितना आ गया? बारह सौ चौवन। बारह सौ चौवन को भाग दे दीजिए चार से, चार त्रिका बारह, चार एकम चार, चार त्रिका बारह, शेषफल कितना? दो, दो में एक जोड़ दीजिए, कितना आ गया? तीन। इस तीन को लगा दीजिए पावर में, तो आठ की पावर तीन, आठ गुड़ा आठ गुड़ा आठ, आठ अठे कितना हो गया? चौसठ गुड़ा आठ, तो चार गुड़ा आठ कितना आ गया? बत्तीस। बत्तीस मतलब इकाई का अंक कितना हो गया? दो हो गया। समझ पा रहे हैं बात को? पावर से एक कम करना है, चार से भाग देना है और शेषफल में एक जोड़ना है, जो भी आएगा उसको लगा देंगे पावर में। अब प्रश्न थोड़ा सा चेंज कर रहा हूं, प्रश्न क्या पूछेगा देखिए, सात की पावर सौ गुड़ा तीन की पावर अंठावन गुड़ा आठ की पावर बारह सौ पचपन में इकाई का अंक ज्ञात करें। क्या किया हूं मैं? सात की पावर सौ गुड़ा तीन की पावर अंठावन गुड़ा आठ की पावर बारह सौ पचपन में इकाई का अंक ज्ञात करें। तो आपको क्या करना है, सात की पावर सौ में इकाई का अंक कितना निकाले थे आप? एक निकाले थे। तीन की पावर अंठावन में इकाई का अंक कितना निकाले थे? नौ। और आठ की पावर बारह सौ पचपन में इकाई का अंक कितना निकाले थे? दो। तीनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, इकाई का अंक कितना आ गया? आठ आ गया।
और कैसा प्रश्न पूछ सकता है देखिए, सात की पावर सौ प्लस तीन की पावर अंठावन प्लस आठ की पावर बारह सौ पचपन में इकाई का अंक ज्ञात कीजिए। तो आप क्या करिए, सात की पावर सौ में इकाई का अंक कितना है? एक। तीन की पावर अंठावन में इकाई का अंक कितना है? नौ। और आठ की पावर बारह सौ पचपन में इकाई का अंक कितना है? दो। तीनों को जोड़ दीजिए, नौ और एक दस, दस और दो बारह, इकाई का अंक कितना आ गया? दो आ गया। गुणा करने बोलेगा इकाई का अंक निकाल के गुणा कर दीजिए, जोड़ने बोलेगा इकाई का अंक निकाल के जोड़ दीजिए। लेकिन थोड़ा सा इमेजिन करिए कि एक्चुअल में क्या हो रहा होगा। ये तो ठीक है, गुणा करने बोला गुणा कर दिया, जोड़ने बोला जोड़ दिया, लेकिन एक्चुअल में क्या हो रहा होगा उस बात को समझिए। सात की पावर सौ गुणा तीन की पावर अंठावन गुणा आठ की पावर बारह सौ पचपन। अब एक बात समझिए, सात की पावर सौ को जब मैं सॉल्व करूंगा तो इसका गुणनफल बहुत बड़ी संख्या आएगी। वो संख्या मेरे को नहीं पता, लेकिन इकाई का अंक पता है मेरे को कितना है, एक है। यही मतलब हुआ, सात की पावर सौ को जब मैं सिंप्लीफाई करूंगा तो बहुत बड़ी संख्या आएगी, वो संख्या मेरे को नहीं पता, लेकिन उसका इकाई का अंक क्या होगा, एक। तीन की पावर अंठावन को सॉल्व करूंगा तो बहुत बड़ी संख्या आएगी, वो संख्या मेरे को नहीं पता, लेकिन इकाई का अंक कितना होगा, नौ। उसी प्रकार आठ की पावर बारह सौ पचपन को सॉल्व करूंगा तो बहुत बड़ी संख्या आएगी, वो संख्या मेरे को नहीं पता, लेकिन उसका इकाई का अंक कितना होगा, दो। अब ये पहली संख्या है, ये दूसरी संख्या है, ये तीसरी संख्या है, तीनों को गुणा करके इकाई का अंक बताना है। तो आप यहां से कितना उठा लेते, एक, यहां से कितना नौ, और यहां से कितना दो, कितना आ गया अठारह, अठारह मतलब कितना आठ। एक्चुअल में ऐसा हो रहा होगा, यह बात आपको समझनी है। जोड़ने वाले को देखिए, सात की पावर सौ, तीन की पावर अंठावन, आठ की पावर बारह सौ पचपन। अब यहां पे देखेंगे सात की पावर सौ बहुत बड़ी संख्या आएगी, इकाई का अंक क्या होगा, एक। तीन की पावर अंठावन बहुत बड़ी संख्या आएगी, इकाई का अंक क्या होगा, नौ। आठ की पावर बारह सौ पचपन बहुत बड़ी संख्या आएगी, इकाई का अंक क्या होगा, दो। ऐड करना होता तो तीनों संख्याओं को ऐड कैसे करता, नौ और एक दस, दस और दो बारह, बारह का दो हासिल एक। इधर पे क्या आ रहा है मेरे को कोई मतलब नहीं, इकाई का अंक कितना हो गया, दो हो गया। तो एक्चुअल में ऐसा हो रहा होगा, आपको यह समझना है। समझ पा रहे हैं, रटना नहीं है आपको, आपको समझना है कि एक्चुअल में ऐसा कुछ हो रहा होगा कि भाई सात की पावर सौ बहुत बड़ी संख्या होगी, वो संख्या मेरे को नहीं पता, लेकिन उसका इकाई का अंक एक है। तीन की पावर अंठावन बहुत बड़ी संख्या होगी, वो संख्या मेरे को नहीं पता, लेकिन उसका इकाई का अंक कितना है, नौ है।
आठ की पावर 1255 बहुत बड़ी संख्या होगी, वो संख्या मेरे को नहीं पता, लेकिन उसका इकाई का अंक कितना है? दो। अब तीनों संख्याओं को जोड़ता तो सबसे पहले इकाई के अंकों को जोड़ूँगा, कितना आएगा? बारह। बारह का दो लिखा, हासिल लगा एक, इधर पे क्या आ रहा है मेरे को कोई मतलब नहीं, आंसर कितना? दो आ गया। ठीक, एक क्वेश्चन माइनस वाला देखते हैं। देखिए, सात की पावर पंचानवे माइनस तीन की पावर अंठावन, इसमें इकाई का अंक पूछा है। इकाई का अंक देखिए ऑप्शन कैसे देगा यहाँ पे, one six two and four. चलिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं। सात की पावर पंचानवे, सबसे पहले इसमें इकाई का अंक निकालता हूं तो पंचानवे में एक कम कर दिया, कितना आ गया? चौरानवे। चौरानवे को भाग दिया चार से, चार दूनी आठ, चार त्रिका बारह, शेषफल बचा दो, दो में एक जोड़ दिया तीन, तीन को लगा दीजिए पावर में, तो ये हो गया सात की पावर तीन, मतलब सात गुणा सात गुणा सात, उनचास गुणा सात, मतलब नौ गुणा सात, तिरसठ, मतलब इकाई का अंक कितना आया इसमें, तो इसमें इकाई का अंक आया तीन। तीन की पावर अंठावन, तीन की पावर अंठावन में देखते हैं इकाई का अंक क्या आएगा। तो सबसे पहले पावर में से कम किया, कितना आ गया? संतावन, संतावन को भाग दिया चार से, चार एकम चार, चार चौको सोलह, शेषफल आया एक, एक में एक जोड़ दिया दो, इस दो को लगा दिया पावर में, तो तीन की पावर दो मतलब इकाई का अंक कितना आया? नौ। तो इसका इकाई का अंक आया तीन और इसका आया नौ। अब आपको लगेगा कि आंसर होगा छह, क्योंकि तीन में से नौ घटाएँगे तो माइनस छह आएगा, और आपको लगेगा कि आंसर माइनस में हो नहीं सकता, तो आप आंसर क्या लगा के आ जाएँगे? छह, जो कि गलत है। इसका आंसर क्या होगा? चार होगा। अगर आप इस बात को समझ चुके हैं, इमेजिन करने जो बोला था, तो आप इसका आंसर चार लगा के आएँगे। क्यों? देखिए, सात की पावर पंचानवे बहुत बड़ी संख्या होगी, जिसका इकाई का जो अंक होगा वो क्या होगा? तीन। इधर भी अंक होंगे, वो अंक मेरे को नहीं पता, इकाई का अंक पता है। तीन की पावर अंठावन बहुत बड़ी संख्या होगी, इकाई का जो अंक होगा वो क्या होगा? नौ होगा। अब इसको घटाता तो तीन में से नौ नहीं घटाएँगे, तीन बगल वाले से खासी लेगा, तेरह में से नौ घटेगा, कितना आएगा? चार आएगा। तीन के बगल में भी तो अंक होंगे, वो क्या है मेरे को नहीं पता, लेकिन तीन के बगल में भी अंक होंगे। तीन बगल वाले से खासी लेगा, तेरह हो गया, तेरह में से नौ जाएगा, चार बचा, इधर पे क्या होगा मेरे को कोई मतलब नहीं है। तो इसका आंसर कितना निकलेगा? चार निकलेगा, ना कि छह। ये बात आपको समझनी है, यहां पे गलतियाँ होती हैं। अगर मान लीजिए ऊपर में छह होता, नीचे में तीन होता, तो आंसर कितना लिख देते हैं आप? तीन। या ऊपर में नौ होता, नीचे में तीन होता, तो आंसर कितना लिखते आप? छह लिखते। नौ में से तीन जाएगा, छह छह में से तीन जाएगा, तीन बचेगा। समझ पा रहे हैं बात को? लेकिन यहाँ पे इसका इकाई का अंक तीन, इसका नौ, तो तीन में से नौ नहीं घटाएँगे, तेरह में से नौ घटाएँगे, आंसर आएगा चार। माइनस करने वाले में थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो अगर आप ये इमेजिन कर पाएँगे तो गलतियाँ नहीं होगी, इसीलिए समझा रहा हूँ। सिंपल सी बात है यार, अगर मैं तेईस में से नौ को घटाने बोलूँगा तो आप क्या करेंगे? तेरह में से नौ जाएगा चार, और यहाँ कितना बचेगा? एक। वही तो हो रहा है ना। इसके बगल में अंक होंगे, वो अंक मेरे को दिख नहीं रहे हैं, मतलब अंक तो होंगे लेकिन, तो तेरह में से नौ जाएगा, कितना बचेगा? चार। तो आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। समझ आ रहा है? तो इस प्रकार के प्रश्न आपको इकाई के अंक से देखने को मिलेंगे। एक और प्रश्न देखते हैं, 6428 की पावर में 1728, इसमें इकाई का अंक पूछा है। तो आप इस प्रश्न को सीधे सीधे ऐसा लिख सकते हैं, आठ की पावर में कितना? 1728। समझ आ रहा है? क्यों लिख सकते हैं समझिए, 6428 की पावर में 1728 का मतलब क्या हुआ? इसको 1728 बार क्या कर रहे हैं आप? गुणा कर रहे हैं। यहाँ से कितना उठाता? आठ। यहाँ से कितना उठाता? आठ। ऐसे कितने बार आठ उठाता? 1728 बार। मतलब इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? आठ की पावर 1728। स्टार्टिंग में आ जाइए, जो समझाया था, यहाँ से आठ, यहाँ से आठ, कितने बार? 1728 बार। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? आठ की पावर में 1728 लिख सकता हूँ। अब आठ की पावर 1728 बहुत आसान हो गया। 1728 में से घटा दीजिए 1727, 1727 को भाग दीजिए चार से, चार चौको सोलह, चार त्रिका बारह, चार एकम चार, शेषफल कितना बचा? तीन। तीन में एक जोड़ दीजिए कितना आ गया? चार। इस चार को लगा दीजिए पावर में, तो ये हो गया आठ की पावर चार, आठ गुड़ा आठ, आठ गुड़ा आठ, चौसठ गुड़ा चौसठ, चार गुड़ा चार, कितना हो गया इकाई का अंक? छह हो गया। इतनी जानकारी अगर है तो इकाई के अंक के सारे प्रश्न आपसे बन जाएँगे। दो टाइप के प्रश्न बनते हैं, दोनों टाइप के प्रश्न हो चुके हैं, लेकिन यहाँ पे सेकंड वाले टाइप का प्रोसीजर बचा हुआ है, उसको भी देख लेते हैं। प्रोसीजर और आसान है, चलिए प्रोसीजर देखिए। लेकिन प्रोसीजर के लिए आपको कुछ सीरीज पता होनी चाहिए। सीरीज का मतलब जैसे एक की सीरीज अगर मैं लिखता हूँ, देखिए प्रोसीजर और आसान है, तो एक की पावर एक मतलब एक ही होगा, एक की पावर दो मतलब भी एक होगा, एक की पावर तीन मतलब भी एक होगा, एक की पावर चार मतलब भी एक होगा। इसका मतलब क्या निकल रहा है कि एक की पावर आप कुछ भी करिए, इकाई का अंक कितना मिलेगा? एक ही मिलेगा। कुछ भी का मतलब सम या विषम, ध्यान रखेंगे, कुछ भी का मतलब सम या विषम, क्योंकि पावर जीरो है तो वैल्यू क्या होती है? एक होती है। तो यहां कुछ भी का मतलब सम संख्या हो सकती है या विषम संख्या हो सकती है। जैसे एक की पावर 512, इसमें इकाई का अंक सीधे क्या बोलेंगे? एक। जैसे 611 की पावर 1022, इसमें इकाई का अंक कैसे निकालते? आप इसको लिखते एक की पावर 1022, इकाई का अंक कितना हो जाएगा? एक हो जाएगा। पांच की सीरीज देखिए, पांच की पावर एक, पांच की पावर दो, पांच की पावर तीन, पांच की पावर चार, तो पांच की पावर एक पांच हो गया, पांच की पावर दो पच्चीस, पांच की पावर तीन एक सौ पच्चीस, पांच की पावर चार छह सौ पच्चीस। आप देख पा रहे हैं पांच की पावर कुछ भी कर लीजिए, इकाई का जो अंक है वो एक ही मिलेगा, सॉरी पांच ही मिलेगा। जैसे पांच की पावर एक हजार, इकाई का अंक सीधे क्या बोलेंगे? पांच। जैसे लिख दिया 625 की पावर 125, तो आप इसको क्या लिखते हैं? पांच की पावर 125, इकाई का अंक कितना? पांच। तो एक की पावर में कुछ भी हो जाए इकाई का अंक एक ही होगा। पांच की पावर में कुछ भी हो जाए इकाई का अंक पांच ही होगा। छह का सीरीज देखिए, छह की पावर एक, छह की पावर दो, छह की पावर तीन, छह की पावर चार, छह की पावर एक छह होगा, छह की पावर दो छत्तीस, छह की पावर तीन दो सौ सोलह, छह की पावर चार होता है बारह सौ छियानवे। तो आप देख पा रहे हैं छह की पावर कुछ भी हो जाए, छह की पावर कुछ भी होगा, इकाई का अंक क्या मिलेगा? छह ही मिलेगा। जैसे छह की पावर एक हजार छप्पन, इकाई का अंक छह आएगा। 616 की पावर में 216, तो आप इसको लिखते छह की पावर 216, इकाई का अंक छह ही आएगा। तो एक, पांच और छह दिखा, सीधे आंसर लगाइए, टाइम भी बचेगा आपका। यह प्रोसीजर है। चार का सीरीज देखिए, चार की पावर एक, चार की पावर दो, चार की पावर तीन, चार की पावर चार, चार की पावर एक चार होगा, चार की पावर दो सोलह, चार की पावर तीन चौसठ, चार की पावर चार दो सौ छप्पन। आप देख पा रहे हैं चार की पावर जब विषम होता है तो इकाई का अंक क्या बनता है? चार। चार की पावर जब सम होता है तो इकाई का अंक क्या बनता है? छह। तो चार की पावर अगर विषम है तो इकाई का अंक चार और चार की पावर अगर सम है तो इकाई का अंक क्या बनेगा? छह बनेगा। जैसे चार की पावर 512 सीधे लिखेंगे इकाई का अंक छह, 512 सम संख्या है। चार की पावर नौ सौ निन्यानवे इकाई का अंक सीधे क्या लिख देंगे? चार लिख देंगे। और टाइम बच रहा है आपका। नौ का सीरीज देखिए, नौ की पावर एक, नौ की पावर दो, नौ की पावर तीन, नौ की पावर चार, ये होगा नौ, ये इक्यासी, ये सात सौ उनतीस, ये हो जाएगा पैंसठ सौ इकसठ। आप देख पा रहे हैं नौ की पावर जब विषम होती है तो इकाई का अंक नौ बनता है, नौ की पावर जब सम होती है तो इकाई का अंक एक बनता है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं नौ की पावर विषम तो इकाई का अंक नौ, और नौ की पावर सम तो इकाई का अंक क्या बनेगा? एक बनेगा। जैसे नौ की पावर सात सौ उनतीस सीधे बोलेंगे इकाई का अंक नौ, क्योंकि सात सौ उनतीस क्या है? विषम संख्या। नौ की पावर एक हजार इकाई का अंक क्या बोलेंगे? एक बोलेंगे। कितना आसान हो गया। ये कुछ स्टैंडर्ड सीरीज हैं। एक में हमेशा एक बनेगा, पाँच में हमेशा पाँच, छह में हमेशा छह, चार में सम और विषम का केस, नौ में सम और विषम का केस। एक में हमेशा एक, एक की पावर कुछ भी इकाई का अंक एक, पाँच की पावर कुछ भी इकाई का अंक पाँच, छह की पावर कुछ भी इकाई का अंक छह, चार की पावर सम होगी तो छह, विषम होगी तो चार, नौ की पावर सम होगी तो एक, विषम होगी तो नौ। इतना ध्यान रखिए कम से कम। इसके अलावा क्या बचता है? तो इसके अलावा देखिए दो बच गया, तीन बच गया और सात बच गया और आठ बच गया। इनका कोई स्टैंडर्ड सीरीज नहीं होता है। समझ आ रहा है? जैसे दो का सीरीज देखेंगे तो दो का आपको स्टैंडर्ड सीरीज नहीं मिलेगा। तो आप क्या करिए, दो को चार बना दीजिए। या तो आपके पास ट्रिक है जो बता चुका हूँ, वहाँ से तो बन ही जाएगा। प्रोसीजर बता रहा हूँ। दो को चार बना दीजिए, तीन को नौ बना दीजिए, सात को उनचास बना दीजिए, आठ को चौसठ बना दीजिए। उनचास का मतलब नौ और चौसठ का मतलब क्या? चार। कैसे बनाएँगे? दो की पावर दो लिख के, तीन की पावर दो लिख के, सात की पावर दो लिख के और आठ की पावर दो लिखकर। एग्जाम्पल देखिए, दो की पावर पचास में इकाई का अंक पूछा है क्या होगा? एक तो ट्रिक आपके पास है, पावर से कम करेंगे, चार से भाग देंगे, शेषफल में एक जोड़ेंगे, पावर लगा देंगे। प्रोसीजर से कैसे करना है? दो को चार बनाने के लिए दो की पावर दो लिखा और इस पूरे की पावर कितना लिख दिया? पच्चीस। लिख सकता हूँ ऐसा? दो की पावर दो लिखा, क्योंकि दो को चार बनाना है तो दो की पावर दो लिखा। इस दो से पचास को भाग दूँगा तो भागफल क्या आएगा? पच्चीस आएगा।
प्रश्न चेंज नहीं हुआ है। यहाँ पे दो कितने बार है? पचास बार। यहाँ पे भी तो दो कितने बार है? पचास बार ही है, क्योंकि पच्चीस दूना क्या होता है? पचास। तो प्रश्न मेरा चेंज नहीं हुआ है, लिखने का तरीका चेंज हो गया। यहाँ पे दो पचास बार हैं और यहाँ पे भी दो कितने बार हैं? पचास बार। इसको मैं चार की पावर पच्चीस लिख सकता हूँ और चार की पावर पच्चीस मतलब इकाई का अंक कितना हो गया? चार हो गया। तो प्रोसीजर और आसान होता है। अब आपको डाउट आ रहा होगा कि सर दो की पावर इक्यावन होता तो क्या करते? तो क्या करना है, दो की पावर दो ही लिखेंगे। दो से इक्यावन को भाग दिया, भागफल कितना आया? पच्चीस। लेकिन प्रश्न मेरा चेंज हो गया, यहाँ पे दो इक्यावन बार था, जबकि यहाँ पे दो कितने बार हो गया? पचास बार। मतलब एक बार दो और लिखना पड़ेगा, उसको कहाँ पे लिख दिया? गुणा में लिख दिया। कितना बन गया? चार की पावर पच्चीस गुणा दो, चार की पावर पच्चीस मतलब चार गुणा दो, इकाई का अंक क्या मिल गया? आठ मिल गया। सारे प्रश्न आप सॉल्व कर सकते हैं। एक आध एग्जाम्पल और ले लेता हूँ, देखिए सात की पावर में 512, इसमें पूछा है इकाई का अंक क्या होगा, तो सात को बनाना है उनचास, तो सात की पावर दो लिखा, दो से भाग दिया, दो दूनी चार, दो पंचे दस, दो छिका बारह, दो सौ छप्पन आएगा, क्योंकि दो सौ छप्पन दूनी पांच सौ बारह ही तो होता है। ये हो गया उनचास की पावर में दो सौ छप्पन, इसको लिख सकता हूँ ना नौ की पावर दो सौ छप्पन और नौ की पावर सम मतलब इकाई का अंक एक हो गया। कोई भी प्रश्न आप सॉल्व कर सकते हैं, या तो आप ट्रिक से करिए। ट्रिक क्या है? 512 से कम किया 511 आया, 511 को चार से भाग दिया, शेषफल में एक जोड़ा और पावर में लगा दिया, वो भी कर सकते हैं, लेकिन प्रोसीजर और आसान है। एक और एग्जांपल लेता हूँ, देखिए आठ की पावर में मान लीजिए एक हजार पचपन है, तो आप क्या लिखेंगे? आठ की पावर दो, दो से एक हजार पचपन को भाग दिया, कितना आएगा? दो पंचे दस, दो दूनी चार, दो सते चौदह, लेकिन 527 दूनी होगा एक हजार चौवन, जबकि यहाँ पे एक हजार पचपन है, मतलब एक आठ बचा, उसको बगल में लिख दिया। तो यह हो गया चौसठ की पावर 527 गुणा आठ, चार की पावर 527 गुणा आठ, चार की पावर में विषम मतलब इकाई का अंक चार गुणा आठ, बत्तीस मतलब कितना? दो। ये प्रश्न पहले भी कर चुके हैं, दो ही आया था। तो इकाई के अंक के सारे प्रश्न आप सॉल्व कर सकते हैं। प्रोसीजर का बहुत फायदा है। देखिए एक प्रश्न पूछा गया है 614 की पावर बारह सौ छप्पन गुणा पांच 25 की पावर 625 गुणा 611 की पावर में 121। इसमें इकाई का अंक पूछा है, क्या होगा? बहुत आसानी से बता सकते हैं। अगर ट्रिक अप्लाई करेंगे तो आपको तीन बार ट्रिक से इकाई का अंक फाइंड करना पड़ेगा, लेकिन आपको तो प्रोसीजर पता है कि भाई चार की पावर में क्या लिखेंगे, बारह सौ छप्पन, पांच की पावर में 625 और एक की पावर में 121। चार की पावर सम संख्या इकाई का अंक छह, पांच की पावर कुछ भी हो इकाई का अंक पांच, एक की पावर कुछ भी हो इकाई का अंक एक। फाइनली इकाई का अंक कितना मिल गया, जीरो। कितना आसान है, समझ पा रहे हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, एक की पावर में दो सौ चौसठ प्लस दो सौ चौसठ की पावर में एक सौ पैंसठ, इसमें इकाई का अंक पूछ लिया क्या होगा? तो सबसे पहले आप क्या करते, चार की पावर दो सौ चौसठ लिखते प्लस चार की पावर एक सौ पैंसठ लिखते। चार की पावर सम संख्या इकाई का अंक छह, चार की पावर विषम संख्या इकाई का अंक चार, छह और चार दस, इकाई का अंक जीरो। पांच से दस सेकंड लगेगा आपको प्रश्न को सॉल्व करने में। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक प्रश्न यहां से पूछा जाएगा इकाई के अंक से, या तो आप ट्रिक से करिए या प्रोसीजर से करिए, आपका मन है, लेकिन कम से कम एक, पांच, छह, चार और नौ को ध्यान रखिए कि एक में हमेशा एक, पांच में हमेशा पांच, छह में हमेशा छह। चार और नौ को रटने की आवश्यकता नहीं है। ये देखिए, चार की पावर एक, चार की पावर दो, चार की पावर एक चार हो गया, चार की पावर दो सोलह, विषम में चार, सम में छह, नौ की पावर एक, नौ की पावर दो, ये देखिए विषम में नौ और सम में कितना, एक। रटने की आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा दो, तीन, सात, आठ, इसको ट्रिक से कर लीजिए। अगर तोड़ते बनता है, ब्रेक करते बनता है तो ठीक, नहीं तो ट्रिक से कर लीजिए। तो इकाई के अंक को बहुत अच्छी से तैयार रखेंगे, क्योंकि यहां से एक प्रश्न आने का चांसेस पूरा है। ठीक, तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।